क्या इनकम टैक्स रेट कम हुए? नहीं। तो टैक्स स्लैब में कुछ चेंजेस हुए होंगे, ये भी नहीं। इसका मतलब टैक्स बढ़ गया मुझ पे? थैंकफुली नहीं। तो आईटीसी पे तो टैक्स बढ़ ही गया होगा, ये भी नहीं। तो budget के चारों मेन काम तो हुए ही नहीं। तो हुआ क्या इस budget में? budget की तीन इंपॉर्टेंट चीजें अच्छी है या बुरी, ये आप बताइए। पहली चीज, इंश्योरेंस सेक्टर में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की लिमिट बढ़ा दी गई है, विदेशी पैसा आएगा, मुझे लगता है सर्विस और कंपटीशन बढ़ेगा। सेकंड चीज, सरकारी बैंकों को रिकैपिटलाइज करने के लिए सरकार ने बीस हजार करोड़ रुपए जो टैक्स पेयर के हैं वो अलॉट कर दिए हैं। हमारा पैसा डूबेगा या इससे भारत की बैंकिंग इंडस्ट्री में रेवोल्यूशन आएगा, आप बताइए। तीसरा, सरकार डिसइन्वेस्टमेंट करेगी एलआईसी और कुछ सरकारी कंपनियों से, यानी इस बार वो हमसे टैक्स लेके अपने खर्चे नहीं करेगी, वो अपने इन्वेस्टमेंट्स बेच के करेगी। अच्छा या बुरा बताइए।